राजस्थान में कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक hemaram chaudhary ने 18 मई को अपना इस्तीफा विधानसभा अध्यक्ष को भेजा था और इस वक्त को करीबन एक माह से ज़्यादा का समय हो गया है। इस दौरान जब hemaram chaudhary ने अपना इस्तीफा भेजा था तो उसमें साफ तौर पर किसी भी कारण का जिक्र नहीं किया था, जिसके बाद कुछ दिन बाद ही विधानसभा सचिव की ओर से hemaram chaudhary को लॉकडाउन खत्म होने पर पेश होने के लिए कहा गया था। उसमें ये जो लेटर hemaram chaudhary को भेजा गया था उसमें बताया गया था कि जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा सात दिन के भीतर आपको पेश होना है। और इसी को लेकर hemaram chaudhary तकरीबन दो सप्ताह पर पहले ही जयपुर चले गए और उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष से मिलने का समय मांगा, लेकिन दस दिन तक hemaram chaudhary जयपुर में इंतजार करते रहे विधानसभा अध्यक्ष को अपने इस्तीफे को लेकर बातचीत करने के लिए, क्योंकि hemaram chaudhary से जब जयपुर में कई बार पूछा गया था तो उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि वो इस्तीफे को लेकर बिल्कुल अड़िग है। और उनकी इस दौरान सचिन पायलट से लेकर पीसीसी चीफ तक आ, से मुलाकात हुई थी। लेकिन जिस तरीके से 10 दिन के इंतज़ार के बाद hemaram chaudhary को यह कहा गया कि जब पूरा लॉकडाउन खत्म हो जाएगा उसके बाद आपको मिलने का समय दिया जाएगा, और उसके बाद hemaram chaudhary जयपुर से बाड़मेर लौट आते हैं और बाड़मेर लौटने के बाद में फिर से अपने विधानसभा में लोगों का दुख दर्द जानने के लिए निकल गए और करीब सात दिन तक लगातार जिन लोगों की दूसरी लहर में कोरोना के दौरान मौत हो गई थी उन परिवार को ढांढस बनाने गए, उन परिवारों को सांत्वना देने गए। और इस जो hemaram chaudhary हैं उनके सोशल मीडिया, चाहे वो Facebook हो या जो Twitter हो, उस पर इन दिन में ऐसी दस पोस्ट अपडेट होती है जिसमें hemaram chaudhary लगातार अपने विधानसभा में जाकर जिन लोगों की मौत हो गई है उनके परिवार को सांत्वना देते हैं। इस दौरान hemaram chaudhary ने सात दिन तक लगातार लोगों से मुलाकात की और उन्हें उनकी जो समस्याएं थी उनको जाना। जिस तरीके से hemaram chaudhary अपने विधानसभा में रहे तो तीन प्रमुख समस्याएं सामने आई, पहली सड़क, बिजली और उसके साथ में पानी। और उसके बाद hemaram chaudhary ने वहां के लोकल अधिकारियों से बातचीत की और इन समस्याओं को त्वरित निपटाने के आदेश दिए। hemaram chaudhary लगातार अपने विधानसभा को लेकर जब से hemaram chaudhary इस बार विधायक बने हैं, उनका ये आरोप हमेशा से रहा है कि gudamalani को लेकर जो वो काम करना चाहते हैं उसको लेकर सरकार उनकी जो मांगे हैं वो पूरी तरीके से नहीं मान रही थी, जिसके चलते hemaram chaudhary ने 18 मई को अचानक ही अपना इस्तीफा दोपहर में भेज दिया। और भेजने के बाद जब इस बात की खबर पीसीसी से लेकर मुख्यमंत्री ashok gehlot और पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट को मिली तो हड़कंप मच गया और ताबड़तोड़ तरीके से ashok gehlot ने hemaram chaudhary के gudamalani विधानसभा में एक के बाद एक घोषणाएं की, लेकिन जिस तरीके से hemaram chaudhary अभी भी उनका साफ तौर पर कहना है कि वो अपने इस्तीफे को लेकर अड़िग है, क्योंकि उनको कहीं ना कहीं ये लगता है कि उनके कारण उनकी विधानसभा में कामकाज नहीं हो पा रहा है। दिनेश बोहरा, बाड़मेर, rajasthan Tak.